Guys welcome to my new video Arpit Ke Vlogs में स्वागत है कोने वीडियो के साथ। सो गाइस जैसे कि देख रहे हैं आज खड़ी है हमारे साथ hyundai के exter, जो कि dual cng वाला मॉडल आज मैं आपको दिखा रहा हूँ sx variant में, जो कि पहले जो है आपको पहले सिंगल सिलेंडर वाला जो आपको देखते थे सीएनजी, उससे जो है मात्र 6000 इसका एक्स्ट्रा आपको पे करने को मिलेगी। तो इसमें जो है ना आपका कहाँ पे सिलेंडर प्लेस किया गया है, कितना आपको स्पेस देखने को मिलेगा, कितना इसमें जो है फीचर्स एड ऑन कर दिया गया है, और सारी डिटेल्स इस वीडियो के थ्रू आपको देने वाला हूँ। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। और मुझे अभी तक आपने इंस्टा में फॉलो नहीं किए हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो फ्रंट की आप लुक देख सकते हैं, लुक जो है ना काफ़ी बल्कि ये लगती है, पूरी सिमिलर आपको यहाँ पे फ्रंट से कोई भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगी। सबसे पहले जो है यहाँ पे आपको hyundai का लोगो मिल जाएगा, जो कि थ्री डी में सैटिन फिनिश में देखने को मिलेगा। उसी के जस्ट नीचे exter लिखी हुई आपको पूरी थ्री डी में देखने को मिल जाता है। फ्रंट की जो यहाँ पे ग्रिल दिया गया है ना, सारा आपको ग्लोसी ब्लैक में देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे फ्रंट में कोई भी आपको पार्किंग सेंसर का ऑप्शन देखने को नहीं मिलती है। बाकी यहाँ पे जो आपको डीआरएल मिलता है वो आपको एच शेप में देखने को मिलेगा। जैसे ही आप इग्निशन ऑन कीजिएगा वैसे ही इसका डीआरएल जलना चालू हो जाती है। बट इसका जो टर्न इंडिकेटर है ना वो आपको हैलोजन में ही देखने को मिलेगा। बाकी यहाँ पे जो है आपको स्क्वायर शेप में पूरा हेडलाइट सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि हैलोजन में आपको यहाँ पे प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल जाती है। नाइट पे इसके विजन वगैरह काफ़ी एक नंबर आपको देखने को मिलेगी। बाकी फ्रंट की आप बम्पर देख सकते हैं, जो कि रफ ब्लैक के साथ साथ यहाँ पे पूरा ग्रे कलर का आपको यूज देखने को मिल जा रहा है। साइड प्रोफाइल की बात कर ले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको ये लग रहा होगा कि एलॉय व्हील है, बट आपका कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूँ। जैसे कि आपको पता ही चल ही गया होगा, व्हील कैप यहाँ पे दिया गया है जो कि स्टील रिम के साथ आती है 15 इंच का। और फ्रंट में आपको डिस्क का ऑप्शन मिल जा रहा है, पचहत्तर पैंसठ का टायर साइज जो कि सी एट कंपनी के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी इसका यहाँ पे व्हील आर्केज आप देख सकते हैं, जो कि रफ ब्लैक का पूरा चारों तरफ आपको यूज देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो साइड क्लाइडिंग दिया गया ना, इसको थोड़ा जो है चौड़ा कर दिया गया है। जो आपको आर बी एम दिया गया है, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल के साथ फोल्डेबल वाला आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ पे एलईडी में देखने को मिल जाएगा। डोर हैंडल जो है ये आपको बॉडी कलर में ही देखने को मिलती है। बाकी इसमें जो रूफ रेल दिया गया है ना, आपको कंपनी की तरफ से ही देखने को मिलेगी, जो कि पूरा आपको ब्लैक ग्लोसी के साथ देखने को मिल जाती है। बाकी बात कर लेते हैं इसके रियर प्रोफाइल की, तो रियर की आप यहाँ पे लुक देख सकते हैं। लुक जो है आपको एक नंबर देखने को मिल जाती है। सबसे पहले सापेन एंटीना दिया गया ब्लैक ग्लोसी में। यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या है ना, आपको लग रहा होगा कि ये स्पॉइलर दिया गया है, बट स्पॉइलर आप नहीं बोल सकते हैं, थोड़ा सा इसका डिजाइन उठा दिया गया है। बाकी यहाँ पे रियर में आपको कोई भी वाशर वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। बस क्या है ना, इसमें खाली आपको डिफोगर का ऑप्शन मिल जाता है। सीएनजी का यहाँ पे आपको बैचिंग देखने को मिलेगा। उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आपको hyundai का लोगो मिल जाता है। यहाँ पे हल्का हल्का टेक्सचर का यूज किया गया है ग्लोसी ब्लैक के साथ, जो कि दिखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। टेल लाइट सेक्शन देख सकते हैं, जो कि आपको एच शेप में यहाँ पर भी एलईडी में देखने को मिलेगा। टर्न इंडिकेटर हेलोजन में आ जाता है। रिवर्स लाइट ये भी आपको हेलोजन में देखने को मिलेगी। exter का बैचिंग दिया गया है, जो कि यहाँ पे आपको थ्री डी में देखने को मिलेगा। बाकी कैमरा का प्लेसमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है।
Hyundai CNG Duo का आपको यहाँ पे बैचिंग देखने को मिल जाएगा। जो है आपको दो पार्किंग सेंसर का ऑप्शन मिल जाता है, रब ब्लैक का पूरा यूज किया गया है, दोनों साइड रेड कलर का आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है, रियर वाला बम्पर पूरा आपको ग्रे फिनिश में यहाँ पे देखने को मिलेगी। बाकी इसके बूट स्पेस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पेस जो है उतनी ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलती क्योंकि इसका हाइट जो है बढ़ा दिया गया है। इसमें जो dual CNG cylinder place किया गया है ना, वो यहीं पे प्लेस किया गया है, जिससे कि इसका बूट स्पेस थोड़ा कम हो गया है। देख लीजिए यहीं पे जो है इसका सिलेंडर प्लेस किया गया है। बाकी इस साइड से आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आपका स्पेस जो है वो लगेज वगैरह ज़्यादा है तो आपको जो है सिक्सटी बाई फोर्टी में आप सेकेंड रो वाला सीट को स्प्लिट करके आप लगेज वगैरह आराम से रख सकते हैं। इसके मैं सेकेंड रो पर आकर बैठ चुका हूँ। बाकी यहाँ पे आप सबसे पहले सीट देखिए, सीट जो है आपको फैब्रिक सीट ही देखने को मिलती है। बाकी यहाँ पे कोई भी लेदर का यूज नहीं किया गया है। सीट की कसन वगैरह काफ़ी एक नंबर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका लेग रूम, उसके साथ साथ हेड रूम जो है ना, मेरे हिसाब से मेरे लिए जो है एक नंबर ये स्पेस वगैरह है। तो अगर मेरे से हाइट वाले, मेरे से ज़्यादा हाइट वाले यहाँ पे बैठते हैं तो उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। सीट पे जो है आपको दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलेगा, जो कि अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बीच में कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह आपको देखने को नहीं मिलती है। बाकी रियर में यहाँ पे आप देख सकते हैं दो एसी वेंट दिया गया है, कोई भी क्रोम फिनिश का यूज नहीं मिलता है। बाकी यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जर सॉकेट देखने को मिलेगा। इस साइड जो है आपको को ड्राइवर और ड्राइवर साइड दोनों साइड मैगजीन होल्डर मिल जाता है। यहाँ पे ग्रेब हैंडल आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी केबिन लाइट जो है बस आपको एक यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि हैलोजन लाइट के साथ ही आती है। ड्राइवर साइड देख सकते हैं, वही आपको बॉडी कलर में डोर हैंडल देखने को मिलेगा। बस की स्लॉट डालने का ऑप्शन मिल जाता है, कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर का यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को नहीं मिलती है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका डोर ट्रिम सिंगल टोन में आपको ब्लैक कलर में देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पे डोर हैंडल आप देख सकते हैं पूरा आपको वही ब्लैक कलर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो है चारों पावर विंडो का कंट्रोल मिल जाता है, मिरर का लॉक, उसके साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल वाला ये ओ आर भी मिल जाता है, उसके साथ साथ फोल्डेबल लॉक अनलॉक का यहाँ पे बटन दिया गया। यहाँ पे जो है आपको चार स्पीकर का सेट देखने को मिल जाएगा, बोतल होल्डर आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सीट जो है वही आपको फैब्रिक सीट देखने को मिलती है, जो कि ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगा। साइड साइड में यहाँ पे लेदर का हल्का हल्का यूज किया गया है। इसे जो है आप हाइट एडजस्ट यहाँ पे आपको मैनुअली करनी पड़ेगी, उसके साथ साथ रिक्लाइन वगैरह, और यहाँ पे आप आगे पीछे इससे कर सकते हैं। फ्यूल लीड खोलने का यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है। बाकी इस साइड जो है आपको ट्रैक्शन कंट्रोल कि यहाँ पे जो है आप पेट्रोल से सीएनजी कर सकते हैं और सीएनजी से पेट्रोल करने के लिए यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है। हेडलाइट का लेबलर यहाँ पे दिया गया है और एसी वेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि आपको यूनिक डिज़ाइन में देखने को मिलती है। इसके मैं इंटीरियर पर आ चुका हूँ कि यहाँ पे इंटीरियर की आप प्रीमियमनेस देख सकते हैं। इंटीरियर जो है आपको ब्लैक ही कलर में देखने को मिलेगा। सिक्स एयरबैग स्टैंडर्ड इसमें आ जाती है। बाकी यहाँ पे जो स्टीयरिंग दिया गया है आपको नॉर्मल स्टीयरिंग देखने को मिलेगा, कोई भी लेदर का यूज नहीं किया गया है। बीच में आपको सैटन फिनिश में हुंडई का लोगो मिल जाता है। इस साइड जो है ग्रे फिनिश का आपको यूज देखने को मिल जाता है। लेफ्ट साइड जो है सारा यहाँ पे इंफोटेनमेंट सिस्टम का आपको कंट्रोल मिल जाएगा, मोड का बटन दिया गया है, फैब्रिक का बटन। उसके साथ साथ राइट साइड में यहाँ पे आपको मीटर को टोगल करने के लिए यहाँ पे बटन मिल जाता है।
राइट साइड में जो है यहाँ पे सारा आपको हेडलाइट का कंट्रोल दिया गया है। लेफ्ट साइड जो है सारा आपको वाइपर का कंट्रोल देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्टीयरिंग जो है आपको बस टिल्ट एडजस्टमेंट देखने को मिलती है। बात कर लेते हैं इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो यहाँ पे पूरा आपको ग्लोसी ब्लैक का साइड साइड में यूज किया गया है। एट इंच का आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि एंड्रॉयड एंड एप्पल कारप्ले ये दोनों सपोर्ट करती है, बट वायरलेस सपोर्ट नहीं करती है, आपको वायर के थ्रू यहाँ पे सपोर्ट करानी पड़ेगी। बाकी ऑल मेनूज में यहाँ पे जाइएगा तो phone, phone projection, voice memo, radio, media, D R B M, quiet mode setting सारा आप चला सकते हैं मैनुअल। अब बाकी यहाँ पे जो है सारा आपको साइड साइड में मैनुअली बटन मिल जाता है कंट्रोल करने के लिए। और इसका मैं आपको यहाँ पे रियर कैमरा मैं आपको चेकआउट करा देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं इसके क्लैरिटी जो है ना उतनी ज़्यादा आपको अच्छा नहीं मिलती है, बट ठीक ठाक आपको काम चलाने लायक मिल जाती है। गाइडलाइन के साथ ये नहीं आती है। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका एसी वेंट पूरा ब्लैक मैट फिनिश का यूज किया गया है। यहाँ पे हजार्ड्स का आपको बटन मिल जाता है। बाकी यहाँ पे जो एसी मिलता है वो आपको ऑटोमेटिक में देखने को मिलेगा। एयर सर्कुलेशन नीचे वाला हवा यहाँ पे आती है उसको आप ऑन कर सकते हैं। डिफोगर, फ्रंट डिफोगर यहाँ पे ऑफ का बटन आपको मिल जाता है। उसी के उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आपको टाइप सी का चार्जर दिया गया है, फास्ट वाला बारह वोल्ट का charger socket, USB charger port. और यहाँ पे आपको मोबाइल वगैरह रखने के लिए आपको स्पेस देखने को मिलेगा। गियरबॉक्स जो है आपको फाइव स्पीड मैनुअल गियरबॉक्स देखने को मिलेगी। बाकी साइड साइड में पूरा जो है यहाँ पे लेदर का आपको यूज़ देखने को मिलेगा। दो कप होल्डर यहाँ पे आ जाती है, उसके साथ साथ यहाँ पे हैंड ब्रेक जो है आपको मैनुअल वाला देखने को मिलेगा। इसमें कोई भी आपको आर्मरेस्ट वगैरह देखने को नहीं मिलती है। बाकी इसका की मैं आपको दिखा देता हूँ। की जो है आपको एक यहाँ पे रिमोट की, एक आपको नॉर्मल सा की देखने को मिलेगा, जो कि लॉक अनलॉक होल्ड किया रहेगा तो बूट ओपन हो जाएगा और ये फ्लिप की के साथ ये आती है। बाकी क्लब बॉक्स की बात कर ले तो क्लब बॉक्स जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको डिसेंट सा स्पेस के साथ देखने को मिलेगा। और उसी के जस्ट नीचे यहाँ पे आपको डैशबोर्ड पे हल्का स्पेस दे दिया गया कुछ सामान वगैरह रखने के लिए। यहाँ पे डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं इस साइड भी पूरा ब्लैक कलर का टेक्सचर का आपको यूज़ देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं को ड्राइवर साइड जो है आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है, कोई भी लाइट नहीं दिया गया। और ड्राइवर साइड बस आपको टिकट होल्डर देखने को मिलेगी। I R B M जो है ये आपको मैनुअली एडजस्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पे आपको केबिन में लाइट मिलता है, ये आपको हैलोजन में देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको माइक का ऑप्शन मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको सनरूफ मिल जाता है एस एक्स वाला वेरिएंट में। वेरिएंट में आपको यहाँ पे सनरूफ मिल जा रहा है, जिससे कि अगर आपके घर में बच्चे हैं तो बच्चे यहाँ पे खुश हो जाने वाले हैं। मीटर कंसोल की बात किया जाए तो आपको फुली डिजिटल में मीटर कंसोल देखने को मिलेगा। वही वेरना वगैरह में, वेन्यू वगैरह में जो आती है वही आपको सेम टू सेम देखने को मिल जाती है। लेफ्ट साइड में स्पीडोमीटर दिया गया है, यहाँ पे आपको फ्यूल की इंडिकेशन बताती है राइट साइड में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपको आरपीएम का मीटर, यहाँ पे सीएनजी पेट्रोल वाला आपको दोनों इंडिकेशन मिल जाता है। सीएनजी में रहेगा तो ब्लिंक करेगा, पेट्रोल में है तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। बैटरी की इंडिकेशन, इंजन कूलेंट और यहाँ पे आपको आरपीएम का मीटर सारा देखने को मिल जाता है। राइट साइड में जो दिया गया है ना, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको सीएनजी के इंडिकेट कर रही है कि कितना सीएनजी आपका बचा हुआ है। इंजन माल फंक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ यहाँ पे जो आपको डिजिटल मीटर दिया गया है ना, इसे टॉगल करने के लिए यहाँ पे आपको बटन मिल जाता है, जिससे कि मैं अभी टॉगल करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी शिपिंग मोड पर है। उसके साथ साथ टीपीएमएस यानी कि टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं सिंस रिफ्यूलिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके साथ साथ करेंट ट्रिप आप यहाँ पे देख सकते हैं, सिंस लास्ट रीसेट भी आप यहाँ से कर सकते हैं।
यूजर सेटिंग्स में आप जाइएगा तो ड्राइवर असिस्टेंस मिल जाएगा, उसके साथ साथ क्लस्टर यहाँ पे आप देख सकते हैं, लाइट्स यहाँ पे, डोर, कन्वीनियंस, यूनिट, रीसेट वगैरह सारा यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे जो है ना आपको फीचर्स के मामले में आपको ठीक ठाक फीचर्स इस गाड़ी में देखने को मिल जाती है। जो भी एक्सटीरियर और इंटीरियर में फीचर्स वगैरह था सारा मैं आपको डिटेल में बता दिया। इंजन की बात कर लेते हैं तो इंजन जो है आपको 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा, फोर सिलेंडर के साथ ये आती है। पेट्रोल में जो ये माइलेज देगी वो 17 से 18 का आराम से आप क्लेम कर सकते हैं। और इस गाड़ी का जो इंजन है वो अंठावन बी एच पी का पावर और पंचानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क ये आराम से आपको निकाल कर दे देगी। सीएनजी में जो माइलेज आपको देगी वो 27 से 28 किलोमीटर पर लीटर के आराम से आपको निकाल कर दे देगी। अगर आपका पर डे का रनिंग जो है काफ़ी ज़्यादा है और माइलेज जो है आपको ठीक ठाक चाहिए तो आप इसे प्रीफर कर सकते हैं, जो कि डुअल सिलेंडर के साथ ही आ रही है सीएनजी वाली में, तो आप इसे प्रीफर कर सकते हैं। बाकी प्राइस की बात करें तो प्राइस जो आपको पड़ेगा एक शोरूम नौ लाख पच्चीस हज़ार देखने को मिल जाएगा। उसके साथ साथ इस गाड़ी का जो ऑन रोड प्राइस आपको पड़ेगा दस लाख पचास हज़ार देखने को मिल जाएगा। अभी फेस्टिव सीजन वगैरह आ रहा है तो इसमें हो सकता है कि कुछ डिस्काउंट वगैरह आने वाला समय में हो जाए। अगर आप प्लान कर रहे हैं कि आपको ज़्यादा रेंज वाला माइलेज दिल खोल कर दे तो आप इसे प्रीफर कर सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। शोरूम का जो भी डिटेल्स है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ जाकर आप कॉन्टैक्ट वगैरह कर सकते हैं। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, thank you guys, bye.